लीजे सुनिए आचारे चतुरसें शास्त्री के लिखे उपन्यास वयम रक्षा महा का सत्रहवा भाग मधु यामने मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में वक्रगतिका, शीन कलेवरा, विमल सलिला शेलनदी के समान दानों की बेटी मंदुदरी की देहे यश्टी थी माधुर और सौकुमार का उसमें विचित्र सामंजस से था दानों की राजप्रासाद में मणी मानिक और शंगार सज्जा की कमी न थी दासियों और चेटियों का भी अभाव न था रावन की आग्या से दानवेंदर का मणी महाले मंदुदरी के लिए सज्जित किया गया एक सहस्त्र दानाव कुमारियां उसकी सिवा शुष्रूशा के लिए नियुक्त कर दी गई उन्होंने क्रशांगी मंदोदरी को सुगंधित उबिटन लगा सुगंधित जलों से स्नान कराया केशों में मदुच्छिष्ट म्रगमद लगा चोटी गूत उनमें मुक्ता गूते कपोलों पर रोध्र संसकार किया मस्तक पर हीरक चंद्र कानों में नील मनी कुंडल और कंठ में महारग मुक्ताओं की माला धारन कराई कोमल शौम कंचुक से उन्नत इस्तन बंध किये वक्ष पर कुमकुम कस्तूरी अग्रू का लेप किया भाल पर गोरो चन की श्रीदी अधरोष्ठो को तामबूल रंजित किया सरपणी के समान उसकी पद चुम्बनी वेणी लटकने लगी इंद्र नील मनी की मेखला धारन करने से उसकी कटी की शोभा सागर के समान हो उठी उसकी उजवल धवल दंत पंक्ती उसके लाल अधरोष्ठों से यतकिंचित सीथकार सकरते हुए प्रश्वासों के साथ निकलती हुई अप्रतिम सुष्मा प्रसार कर रही थी उसके कमल के समान बड़े-बड़े नैनों में काजल की रेखा ऐसी प्रतीत होती थी जैसे नई कटार पर फिर धार चड़ा दी गई हो उसकी बंके म्भोहों के नीचे मदेर द्रिष्टी मदवर्शा कर रही थी वो पूर्ण चंदर के समान सुष्मा वाली करशोधरी नक्षिक शरंगार कर विश्रत विश्रवा पुत्र मुनी कुमा रावन पॉलत्स के सानद्ध में जाने के करण लाज के भार से सिकुड़ी सी जा रही थी इस परकर अकल पित अतर कित रीती से प्रान रक्षा होने अपनी अभिसार नाइका का देखते देखते ही वद होने तथा दानवों के द्वीप के साथ दानव पुत्री मंदोदरी को प्राप्त करने के करण रावन एक बारगी ही अस्त व्यस्त हो था अभी वो स्वस्त नहीं था परन्तु दिव सरूप मंदोदरी के लिए उसका संपूर्ण तारोन विकल हो रहा था मनोरम सांध बेला थी प्रबल पराक्रिमी रावन उस समय प्रमदवन में विच्रन कर द्वीप की सुष्मा देख रहा था चंद्रमा की करणे परवती प्रदेश में रजत कण बिखेर रही थी शीतल मंद सुगंद समीर से हिल हिल कर व्रक्षों से जड़ जड़ कर पुष्प बिखर रहे थे जिनके कारण वहां का प्रदेश पुष्प में हो गया था चारो और परवत की छोटी बड़ी परस पर गुथी हुई श्रंखलाए उनके बीच में कांती मान करणी कार के सगन वन कदंब, मौलसिरी, चमपा, नागकेसर, अशोक, आम, केवड़ा, चिरोंजी, नारियल और कटहल के व्रिक्ष शोभा दे रहे थे रावन द्वार अभय पाई हुए सुभट दानव तारुने से परिपून मदमाती स्त्रियों के साथ जहां तहां विहार कर रहे थे मधुर कंठ वाली किन्नरियों की स्वर लहरी वायू में तेर रही थी जिससे रावन का तारुन शत्सहस्त्र मुख होकर जाग रहा था प्रासाद में अपसरायं तथा दानव के शोरिया, राज महीशी मंदूदरी का शंगार करती हुई वीना, मिर्दंग, मुरज, मुरली के साथ कुकिल कंठ से गान कर रही थी मौलसिरी और बकुल के पुश्पों की भीनी महक से वातावरन सुरभित हो रहा था वसंत की मकरंद गंध और विविद पुश्पों के सौरब से रावन मस्त हो गया वो सुवासित मद्द पी-पी कर कामदग्द हो विरहियों के समान लंबी-लंबी सांसे लेने लगा आकाश में चंद्रोदय हुआ कभी वो चंद्रमा की ओर देखता कभी दूर तक फैले हुए सागर विस्तार को इसी शन लाज के भार से सिक्ड़ी पुश्प भार से लदे वरंत की शोभावाली मंदोदरी को सक्खियों समेत धीरे धीरे प्रमदवन में आते देखा वो अधीर होकर दोनों हाथ पहला कर आगे बढ़ा किन्तु कुछ सोच कर जहां का तहां रह गया इस समय मंदोदरी के अंग पर जैसे छहोर रितुएं वास कर रही थी विविद पुश्पों के मनुरम और कलापून आभूशन धारन किये जिने किन्नरियों और दानो कुमारियों ने गूथा था वो मूर्ती मती वंश्री दीख रही थी उसके देह में अंगराग लगा था केशों में कल्प व्रिक्ष के फूल गुथे थे उसके नेत्र ऐसे थे जो बर्बस मन को खीच लेते थे पुश्ट नितंब, पूर्ण चंद्र सा मुक, धनुशिसी मां की भौहे गजराज की सून सी सटकारी जंगाएं और नव पल्लव से भी कोमल उसके हाथ अनायास ही देखने वाले के मन को मुह लेते थे एक चेटी ने कहा, भर्त दारिके, देखो, वो सागर तीर पर धवल रम्णिये सार्सों की पंक्ति कैसी भली लग रही है मनुरम है, किन्तु मैं श्रमित हूँ, आओ, यहां माधवी लता मंडप में विश्राम करें मन्दोदरी लता मंडप में रखी इस फटिक शिला पर बैठ गई, सक्यों ने उसे चारो और से घेर लिया इसी समय एक चेटी ने आड में खड़े रावन को देख लिया उसने मन्दि स्मित संकेत करती हुए कहा, अरे वो कौन है मन्दोदरी ने बड़े बड़े कमल से नेत्र उठा कर देखा, उसके नेत्र लाज और चाह से भर गए मन्द मुसकान के साथ उसने कहा, आरे पुत्र ही तो हैं, अब क्या करूँ रावन ने भी ये देखा, वो धीरे धीरे आगे आया मन्दोदरी ने खड़ी होकर कहा, जैत्वार्रे पुत्र इद्मासनम अई मन्दोदरी, आस्याताम यदार्रे पुत्र आज्या पैती दोनों इस फटिक शिला पर बैठे, चेटियां दूर खिसक गए मन्दोदरी ने कहा, आपका मुख जल से भरे हुए मेगों के समान अश्रुकलिन है इसका क्या कारण है? आहा, काश कुसम रेणू आख में गिर गया, उसी से मन्दोदरी ने व्यग्र भाव से चेटि को पकार कर कहा अरी सुखोदक लाओ, चेटि दोड कर गई, सुखोदक ले आई रावन ने मुख प्रक्षालन किया, वो मन में सोचने लगा ये नवोड़ा बाला मेरे मन की सच्ची व्यथा सुन क्या कहेगी यों तो ये धीर स्वभाव की दीख पड़ती है, परन्तु इस तरी स्वभाव ही अधीर है इसी सिप्रिया से मुझे जूट बोलना पड़ रहा है इसी समय चेटि ने आकर निवेदन किया, समुद्र ग्रह में शैय सज्जित है सखीयों ने रावण की संकेत से मंदूदरी को उठाया और समुद्र ग्रह की ओर ले चली समुद्र ग्रह के द्वार पर जाकर सब ठिठक गए रावण ने हाथ पकड़ कर मंदूदरी को भीतर लिया सखी चेटियां लोट गए प्रासाद में मंगल वाद्द बज रहे थे तथा न्रत्य अंगनाय मंगल गान कर रही थी कक्ष में सुगंधित तेल के दीप बड़े बड़े दीप आधारों पर जल रहे थी प्रशोदरी मंदोदरी को अंक में भर कर रावण ने उसके शत सहस्त्र चमन ले डाले फिर उसने उसकी आखों में आके डाल कर कहा प्रान सकी क्या ये सुपन नहीं है क्या सच मुझी तुम मूरती मती कौमुदी आज मेरे सानिध्ध में हो तब क्या दान व मकराक्ष ने मेरी बली नहीं दी वो सब सुपन था मंदोदरी ने पलकों में मुस्कान भर के कहा सत्य था मैंने आपको बली यूप में बंधि देखा तब तुमने ये भी आशा की थी के ये यूप बद्ध बली पुरुष तुम्हारा पती होगा आशा नहीं काम ना की थी पित्र चरण से मैंने आगरह किया था वे तुम्हारी रक्षा करें फिर दानवेंदर मकराक्ष ने पित्र चरण का अनुरोध नहीं माना इसी से पित्र चरण ने अपने बांधाव दानवों से विद्रोह किया उन्होंने दानवेंद्र के विरुद्ध तुमारे पक्ष में युद्ध किया था। कहां? ये तो उन्होंने कहा नहीं। नहा कहने से क्या? पित्रचरण आत्मिशलागा नहीं चाहते। मैं उनका उपकृत हूँ। क्या मैं उनका कुछ प्रिये कर सकता हूँ? यदि तुम मात त्रचरण का उद्धार कर सको, कहां है वे, उरपुर में, देवों के सानिध्य में, किसके, वारुनों के, किन्तु क्या, वहां वे क्या सुच्छा से हैं, मैं नहीं जानती, जब वे गई, मैं बहुत छोटी थी, कोई संदेश मिला, नहीं, अच्छा, समय पर याद दिलाना, दिख पाल वारुनों को देखूंगा मैं, अनुग्रिह तासमी, क्या तुम मुझे पाकर प्रसन हुई प्री है, ये तो अधिक से भी अधिक है, तुमने पहले कभी मिरा नाम सुना था, किवल शण भर मैंने तुम्हें बली यूप में बंधा हुआ देखा था, उसी शण मै अपने को तुम्हारे पाद पदम में अर्पित कर दिया, यदि मैं बली हो जाता, तो मैं भी, रावन ने प्यार चलकती आखों से बंदू दरी की और देख कर कहा, अपर चिता ही, और क्या, क्या और ने भी कदाचित यही सोचा, कौन, वो देते बाला, वो बली, हाप रिये कौन थी वो, अभिसार सकी, दो दिन पूर वो से प्रथम शन देखा, प्रणाय हुआ, विग्रह हुआ, बंदी हुआ, जल्दे उसे उसने मेरे जीवन की रक्षा की, और यहाँ बली यूप में बंदे बंदे अपना जीवन दे, मेरे प्राणों की रक्षा की, अहा, सू उत्र के नेत्र वाश्पाकुल है, इसी से, कल भोर में उस होतात्मा की स्मृती से विकल विदग्ध, जब मैं शून नहिर्दय, शून दृष्टी से सूने सागर की लहरों को देख रहा था, दिव्यंग ने, तुने ना जाने कहां से, पारिजात कुसम कलिकासी कहीं से अव विद्दानवेंदर की आहूती दी, वो हस पड़ी, कुंद कली सी धवल दंत पंक्ती से रावर्ने विमोहित हो, मंदो दरी को वक्ष से लगा कर कहा, उस जल्दयों की जै हो, अरे, ये क्या कह दिया, क्या हुआ, अनर्थ, अनर्थ, कैसा, तुमने जल्दयों का जैजैकार क किया, तो फिर, जल्दयों तो दिख पती वरून है, वारूने उन्हें मेरी माता का हरन किया है, उन्हें तो तुमने विमर्दित करने का वचन दिया है, हवश्य दिया है, किन्तु उनके विमर्दित होने पर जो नए जल्दयों होंगे, उनकी जै जै, वे कौन, तेरे पित् वैशरवाण रावण पॉलत्स के अकारण मित्र तुम धन्न हो आरे पुत्र परंत में आरे नहीं आरे पुत्र मंदुदरी रावण के वक्ष से जा लगे अच्छा अभी यही सही भवेश में मुझे रक्ष पती कहना इसनिक्ध चांदनी रात थे समुद्र की आनंद दायक वायू के जोंके आाकर युगल दमपत्ती के हर्दय उल्लास को आंदुलित कर रहे थे रावण मुख्ध दृष्टी से मंदुदरी को देख रहा था जो चंद्र जोत्सना की रज़त प्रभा में हीरक मनी सी दिप रही थी दानों कन्याएं अलक्ष रहकर मंगलगान कर रही थी सिंग द्वार पर बादलों की गर्जना की समान नगाड़ी बज रहे थे रावण अत्रप्त दृष्टी से लज्जावन मिता शेंड कटी वाली मंदोदरी को दृष्टी से मानु पी रहा था मंदोदरी ने मंद मुस्कान से कहा अब क्या सोच रहे हो तू ही कह उसी महा भागा अभिसार सकी की बात नहीं तेरी मेरी क्या तेरी कुसुम को मल अमल धवल तरल गात रहे जैसे च्छूने से ही मेला हो जाएगा मंदोदरी ने बंकिम कटाक्ष करके पती की ओर देखा फिर हसकर कहा चू कर देखो इतना तो यथेष्ट नहीं होगा प्रिये यथेष्ट कितना होगा तुझे समूची ही यदि मैं अपने में समा पाऊं तो तो परमसुख की उपलब्धी हो परमसुख की उपलब्धी करो तुम तिरी अनुमती है पर मेरा साहस कहा है धानवे अंदर मकराक्ष की जीवे ताहूती देने में सब समाप्त हो गया नहीं देख रहा हूँ तुझे आकरांत करने योग साहस मुझे में कभी का है ही नहीं मंदुदरी रावण के वक्ष से आ लगी उसने मृदुल कंठ से कहा मैं तो तुमारी अनुगता हूँ दासी हूँ मुझसे तुम्हे सुखोप लब्धी हो तो अहो भाग ले रावण ने मंदुदरी का चुम्मन लिया और फिर कहा सब कुछ अनिर्वचनिय से प्रतीत हो रहा है क्या जैसे आज तेरे सानिध्य में मेरा अहां गला जा रहा है मैं जैसे खोया जा रहा हूँ ऐसा ही तो मैं अन्भाव करती हूँ आरे पुत्र क्या तेरे लिए भी ये नई अनुभूती है है तो अहा तो चल वो पुषपुषईय है सुखासन है सुरभित मद्ध है वासंती पवन है प्राणों में प्राणों के लए होने का शण है उसने उस अनिंद दानव नंदनी किर्षो दरी मंदो दरी को हिर्दय से लगा कर कहा समापो हिर्दयानी नौ अभी आप सुन रहे थे आचारे चतुरसें शास्त्री के लिखे उपन्यास वयमरक्षा महा का सत्रहवा भाग मधुयामनी मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज में मेरी आफ साय शास्त्री। प्सक फ्सक प्सक प्लिए्वामी का चारे, आफ से लगे कि ए है झाल झाल